असलाम लेकुम आज मैं आपके साथ बैंगन और अंडे की एक रेसिपी शेयर कर रही हूं जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है जब अर्दसी रेसिपी है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने एक बैंगन डिया है इस तरह से इसके उपर हम एक ड 2 पहं पु सब्सक्त अन्दर तक पके इसलिए यह कट लिए जाते हैं तो इस तरह से तरह से दूसरा बैंगन भी रेडी कर लिए और अब इसको हम भूनने के लिए गैस पे रखेंगे मान के लिए इस तरह का जाली स्टेंड अगर आपके पास है तो बहुत अच्छे बैंग बहुन जाएगा नहीं तो डारेक्ट फ्लेम के उपर भून सकते हैं। गुमाते हुए चारो तरफ से भून लेंगे। और यह दिखे हमारा बहुन बहुन के रेडिया है। अब इसको हम भून निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम दूसा भून भी भून के तयार करें लेंगे। फिर्दा लेन मेश कुछने मेश हम सकते हैं। आप हम जाएगिaktन लिए टेख यह दोया तरफ से निकालें लैंगे। इसतरह से हम धीर दिरे ऑस रिओर भूने के पारते मेरे बहुत एह पक्तर निकालें। इसको हम इसको भूने बहुत हम स्कीमाते धीर में मढunu ह अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं तो भरता बनाने के लिए सबसे पहले हम कड़ाई में लेंगे ओयल तो यहां पर दो बड़े चमश लिया है मैंने अची तरह से गरम कर लिया है आदा चोड़ी चमश में जीरा दालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे दो पिंच के कर दो मीडियम साइज की प्यास पारिक चॉप की हुई प्यास को हम हलका गोल्डन ब्राउन कर लेंगे आज हमारी हलकी सी ब्राउन हो गई है अब इसमें हम अधरक लैसून का पेस्ट डालेंगे एक छोटी चमश और अधरक लैसून के पेस्ट को भी हम दो मिनट के लिए भू पहले मैंने अधरक के लिए उसके बाद हम इसमें घ्रेट किया हुआ अधरक आड करेंगे केरिंगे जान रवले pays का यह चाहार कैने प्यास्ट कर के लिए इसमें अधरक रिवर बहुत अच्छा आता है ओ पर ग्रेट कर ने कर कि इसमें अधरक आड कर लेंगे अची तरह से नेक तोड़ा लिए दूर के लिए पकार रहें। अगर आप मसाले दाल रहे हैं नहीं नहीं जरूड़ा नहीं खाते हैं नहीं यह जरूड़ा लेका छाली। पावडर, नमक टेस्ट के साबसे एक चुटी चमस के नमक और टेस्ट के साथ तोड़ी सी ठाल लेगे तकरीवन तकरीबं 1-4 ती-स्पून. जाले एककार ही तो उसे कर मिक्स कर लेंगे अचही तरह करेंगे दूह से राज़ा तरह करेंगे और साफकर उसको हमने परेश कर लिया है द्ली पाट चाकू की हलप से छोड़-छोटा काट लिया है तो टमाटर और पैंगन हम इसमें अश्य टरह से चलाते हुए हम इसे डोथीन मिनट के लिए कुक करेंगे दो-तीन मिनट के लिदे अच्छी तरह से बहुना है तीन मिनट अच्छी तरह से भूनने के बाद हमसे ढखके पका लेंगे दो तीन मिनट के लिए दो मिनट के लिए मैंने से ढखके और पका लिया है आप इसमें डालते हैं हम बारी कटा हुआ हरा धनिया हमारा बैंगन का भरता अंडे के साथ बनके रिडी है बहुत ही टेस्टी बनता है आप इस रेसिपी को एक बार मेरे तरह के से ज़रू ट्राइ करें आप इसे रोटी के साथ पराठे के साथ सर्प करें हरा धनिया डालने के बाद हमने इसे दो मिनट और ढखके रख दिया था अब इसमें डालते हैं गरम मसाला पाउडर आदा चोटी चमच और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसकानी के बाद हम इसे दो मिनट के लिए ढखके छोड़ देंगे और दो मिनट बाद आप इसे डिशाओट कर सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छा सा हमारा बेंग खाने में बहुत ही मज़तार होता है तो आप इस तरह से एक बार अंडे के साथ पहेंगन की भरती की रेसेपी को जरूर ट्राय करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल पर पहरी बार आएं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न झाल